जय हिंद दोस्तों, मैं आपका भाई MOHNISH iBN AZAM आप सबका खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। दोस्तों, सुबह सुबह के लिए वॉक बहुत ज़्यादा बेहतर होती है और अक्सर हम जब ट्रैवल करते हैं, घूमने जाते हैं तो हम वॉक नहीं करते, बल्कि हम मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट में रिक्शा, कैब्स ये सब प्रेफर करते हैं। तो दोस्तों, आज दिल्ली का हमारा आगाज़ हुआ है और दिल्ली में हज़रत निज़ामुद्दीन और हज़रत बख्तियार काकी की बारगाह में तो हम जाएंगे ही ज़ियारत करने के लिए, पर उसके साथ साथ कुछ ऐतिहासिक चीज़ें भी एक्सप्लोर करेंगे।
दोस्तों, आज मैं एक ऐसे व्यक्ति के मकबरे पे आया हूँ जिसे देश ही नहीं बल्कि दुनिया भी पहचानती है। इन्हें कई नामों से पहचाना जाता है। कुछ लोग इन्हें RAHIM DAS के नाम से पहचानते हैं, कुछ लोग इन्हें खानज़ादा के नाम से पहचानते हैं और कुछ लोग इन्हें Akbar ke Navratna में से एक नाम से पहचानते हैं। इनको Khan i Khanan का भी लक़ब दिया गया है, यानी कि खानों में खान। अब आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, इनका असली नाम जो है वो है अब्दुल रहीम खानज़ादा मिर्ज़ा खां, और इन्हें खानज़ादा इसके लिए कहा जाता है कि कहने वाले कहते हैं जो हिंदू राजपूत थे उनमें से जो लोगों ने इस्लाम धर्म स्वीकार कर दिया उन्हें खानज़ादा की पदवी से नवाजा गया। एक तरफ से देखा जाए तो अब्दुल रहीम खानज़ादा मिर्ज़ा खां ये अकबर बादशाह के सौतेले बेटे कहलाए, क्योंकि इनके जो वालिद थे यानी कि इनके जो पिता थे उनकी हत्या होने के बाद उनकी दूसरी बीवी के साथ अकबर बादशाह का निकाह हुआ और इनडायरेक्टली अब्दुल रहीम खानज़ादा मिर्ज़ा खां यानी कि RAHIM DAS अकबर बादशाह के बेटे बन गए। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, इनके दोहे इतने ज़्यादा मशहूर है, इतने ज़्यादा मशहूर है कि आप में से कई लोगों को नहीं पता कि ये RAHIM DAS के दोहे हैं और आप पढ़ते रहते हैं। RAHIM DAS ने रसूल आज़म प्रॉफिट मोहम्मद से उनकी हदीसों से एक बात सीखी थी कि कभी भी किसी भी दान दो, किसे भी दान दो तो अपनी पलकों को नीचे रखो, उसकी नज़रों से नज़रें ना मिलाओ।
उस सुन्नत को इस शिद्दत से अब्दुल रहीम ने फॉलो किया कि पूरे अवाम में ये बात मशहूर हो गई। और ये बात जब संत तुलसीदास तक पहुंची तो संत तुलसीदास ने इस पे एक दोहा लिखा और कहा, ऐसी देनी दे ज्यो केत सीके हो सैन, ज्यो ज्यो कर ऊंचियो करो त्यो त्यो नीचे नैन। अब संत तुलसीदास इस बात की उम्मीद कर रहे थे कि RAHIM DAS उन्हें जवाब देंगे और बदले में RAHIM DAS का जवाब आया भी। RAHIM DAS ने कहा, देनहर कोई और है भेजत जो दिन रैन, लोग भरम हम पर करे तसो नीचे नैन। अगर आपको इन दोनों दोहों का मतलब पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, और नहीं पता है तो गूगल कीजिएगा, आपको जवाब इंशाल्लाह मिल ही जाएगा। आपकी जानकारी के लिए एक और बात बता दूं, ये जो मकबरा बना है Khan i Khanan का, इस मकबरे से और हुमायूं के मकबरे से इंस्पायर होके बना था ताजमहल। ताजमहल जिसे प्यार का जो है निशानी कहा जाता है, एक्चुअल में ये इंस्पायर हुआ था RAHIM DAS के मकबरे से। अब इसकी क्या वजह है? क्योंकि रहीम दास अपनी बेगम से बड़ा मोहब्बत करते थे और जब इनकी बेगम को यहाँ पे तदफीन कराया गया यानी कि दफन कराया गया तो उसके ऊपर यह मकबरा बनाया गया। और कुछ साल बाद जब अब्दुल रहीम खानज़ादा मिर्ज़ा खां का इंतकाल हो गया तो उन्हें भी यहाँ दफन कर दिया गया। यही आप दो कब्र यहाँ पे देख पाएंगे। तो आप सबसे मैं कहना चाहूँगा आप लोग यहाँ पे ज़रूर आएँ, क्योंकि सनातन धर्म से और भारत की संस्कृति से ये मकबरा कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। और इसकी जुड़ने की मुख्य वजहों में से एक वजह यह है कि रहीम दास ने Ramayan का उल्लेख यानी कि ट्रांसलेशन किया था पर्शियन भाषा में, जिसके कारण अरब ममालिक और जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज़ थे उन तक जो है ये Ramayan पहुंचा। और इसी के बाद जो है Ramayan का इंग्लिश ट्रांसलेशन हुआ और वर्ल्ड वाइड आज लोग Ramayan को जानते हैं।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के माध्यम के जरिए आपको पता चला होगा अब्दुल रहीम खानजादा मिर्जा खां, जिन्हें रहीम दास के नाम से भी जाना जाता है, इनका क्या योगदान था भारत देश के लिए और हिंदू संस्कृति के लिए। पर आपके इल्म में यानी कि आपके ज्ञान में मैं इजाफा करते हुए ये भी बता दूं कि जो मशहूर एस्ट्रोलॉजी की किताबें हैं, भविष्यवाणी की किताबें, उनमें दो से ज़्यादा किताबें जो है ये खुद रहीम दास ने लिखी हैं। और इनमें से एक किताब का नाम है कविता कौतुकम। अगर आपको नहीं पता तो गूगल ज़रूर कीजिएगा। तो ऐसे ही भारत देश को नहीं कहा जाता अतुल्य भारत, IncredibleIndia. वाकई में हमारा देश वो देश है जहाँ पे एक नाई यानी कि एक बार्बर हजाम की कब्र भी हो सकती है और वहीं पे अब्दुल रहीम खानजादा मिर्जा खां की समाधि भी हो सकती है। तो मैं आप सबसे कहना चाहूँगा ऐसे ही अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं आपका भाई MOHNISH iBN AZAM अभी के लिए आपसे इजाजत चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।